Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों, कल संडे था और कल हमने संडे टेस्ट लिया। आई होप आप सभी बच्चों ने अच्छे से टेस्ट दिया एंड अपना मैक्सिमम एफर्ट दिया। अब आइए करते हैं इस टेस्ट पेपर का सॉल्यूशंस। ओके, आप सभी को मैंने solution प्रिंटेड फॉर्म में दे दिया है और आपको अब टेस्ट का solution का तरीका कैसा अपना कि मैं आपको जो क्वेश्चंस करा दिए हैं, मैंने, मैंने जो उसमें पेपर में क्वेश्चन दिए हैं, आपको खुद सेल्फ एनालिसिस करके देने हैं कि कितने मार्क्स मुझे मिलने चाहिए। ठीक है ना, क्लियर है ना? मार्क्स बाजू में लिखे हुए हैं कि मैक्सिमम मार्क्स कितने अलॉटेड हैं, उसके अकॉर्डिंगली आपकी कॉपी है, आपकी कॉपी आपको स्टार्ट टू एंड चेक करनी है। ठीक है ना, मैं यहाँ पे पूरा गाइड करूँगा आपको एक एक क्वेश्चन। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू था, बन गया सभी को क्या आंसर? ट्वेंटी आ गया, सभी को आ गया। चलिए इसमें मेन चीज क्या थी बेटा, फॉर्मूला लगना था A cube plus B cube equal to formula लगना था ए प्लस बी और ब्रैकेट में A square minus A B plus B square, है ना बेटा। और ये नीचे की टर्म तो कैंसिल हो गई थी, हो गई थी ना कैंसिल, तो केवल ये बच गया था, है ना। अच्छा, इसमें से कितने बच्चों ने ये फॉर्मूला नहीं लगाया? लगाया फॉर्मूला कि नहीं लगाया? अगर फॉर्मूला नहीं लगाया तो जीरो दे दो, क्योंकि मेरा उद्देश्य यहां पर ये फॉर्मूला लगवाना था। क्या था? फॉर्मूला, है ना जी? बोलो यस और नो। फॉर्मूला क्वेश्चन क्या लिख दिया, एटीन का क्यूब प्लस टू का क्यूब अपॉन एटीन का square minus thirty six plus two का क्यूब, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूले में ब्रेक हो जाएगा, है ना, फॉर्मूले में ब्रेक हो जाएगा। कैसे ब्रेक हो जाएगा? A plus B eighteen plus two, A का स्क्वायर माइनस ए बी यानी कि एटीन टू जा थर्टी सिक्स प्लस बी का स्क्वायर, और बाकी नीचे की चीज ये है तो इससे ये कैंसिल हो जाती है ना। आंसर कितना आ गया? ट्वेंटी। अगर ट्वेंटी आ गया तो भाई फुल मार्क्स दे दो। कितने मार्क्स का है? टू मार्क्स का, थ्री मार्क्स का, तो थ्री मार्क्स दे दो, बहुत बढ़िया। चलिए सेकंड क्वेश्चन है लॉग वाला, बन गया कि नहीं बना? सेकंड के दोनों बन गए? हाँ बहुत बढ़िया। चलो सेकंड के दोनों बन गए, अब थर्ड पे आ जाते हैं। हाँ सेकंड के दोनों बन गए बेटा, तो दो दो मार्क्स के हैं दोनों, टू प्लस टू फोर दे दीजिए। हाँ थर्ड के दोनों बन गए, थर्ड का एक ही है, बन गया कि नहीं बना? बन गया, दे दो बेटा, वेरी गुड बेटा, फोर मार्क्स, बहुत बढ़िया, फोर मार्क्स दे दो अपनी कॉपी में। ऐसे मार्क्स लिखा जाता है बेटा, देखो ऐसे मार्क्स लिखा जाता है। जैसे आपने मान लो फर्स्ट क्वेश्चन में आपको थ्री में से थ्री मिले हैं, थ्री में से टू मिले हैं, तो ऐसे ब्लॉक बना के लिखा जाता है कि थ्री आउट ऑफ, है ना, two out of three, two out of three, four में से फोर मिले हैं तो फोर आउट ऑफ फोर, समझे ना, ऐसे लिखा जाता है। चलो करो, ये हो गया। चले आगे, चलो क्वेश्चन नंबर टू में मार्क्स दे दिया, क्वेश्चन नंबर थ्री पे मार्क्स दे दिया। हाँ क्वेश्चन नंबर फोर बना कि नहीं बना? क्वाड्रेटिक इक्वेशन श्रीधराचार्य सूत्र बन गया। आंसर मिलान करिए, two by three comma one by two आया है, दे दो three marks, three out of three.
ठीक, अगले क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो गई होगी, है ना? अगला क्वेश्चन मैं आपको समझा दूं, चलो देख लो। अब अगले क्वेश्चन में आ जाओ। क्वेश्चन नंबर कौन सा, फिफ्थ है ना? फिफ्थ क्वेश्चन में बच्चों को प्रॉब्लम हुई है बेटा। बाइनोमियल थ्योरम का सिंपल कंसेप्ट था, आप याद करो, मैंने 1.03 की पावर 3 आपको करवाया था, याद आया? भूल गए? ले भाई साहब, वन प्लस एक्स की पावर एन, बच्चे फार्मूला क्या था? वन प्लस एन एक्स, बोलो हाँ, plus n into n minus one upon factorial two, x का square plus n into n minus one n minus two upon factorial three, x का क्या क्यूब एंड सो ऑन। याद आ गया? पक्की बात, हाँ या ना? चलो अब देखो, तो ये क्या था? वन थाउजेंड वन था। क्या था? वन थाउजेंड। क्या आप इसको एक हजार प्लस एक नहीं लिख सकते हो कि पावर कितनी वन बाई थ्री है? बोलो हाँ या ना? पावर कितनी? वन बाई थ्री, पक्की बात। चलो अब आप इसको बताओ, क्या आप इसको एक प्लस एक हजार नहीं लिख सकते हो? बिल्कुल लिख सकते हो, एक प्लस एक हजार है ना, एक प्लस एक हजार की power one by three, clear, पक्का ना? चलो अब देखो बेटा, अंदर से एक हजार कॉमन ले लो, अंदर से क्या ले लो? एक हजार कॉमन। अंदर से एक हजार कॉमन ले लिया, कैसे कॉमन लोगे? देखो अंदर से एक हजार कॉमन लोगे तो यहां पर वन बाई वन थाउजेंड बचेगा कि नहीं बचेगा? और प्लस यहां पे वन बचेगा कि नहीं बचेगा? और पावर कितना? वन बाई थ्री पूरे का, सॉरी यहां पे किसके? पूरे का, बोलो हाँ। तो पावर बढ़ जाएगा, कुछ इसको मिलेगा और कुछ इसको मिलेगा, बटा कि नहीं बटा? तो बेटा ये एक हजार का मतलब क्या होता है? टेन की पावर थ्री होता है कि नहीं होता? और ऊपर से होल पावर कितनी चढ़ी है? वन बाई थ्री। और ये इसको आगे लिख लो वन और इसको लिख लो वन अपॉन वन थाउजेंड की होल पावर कितना? वन बाई, पक्का? थ्री से थ्री क्या हो गया, कितना बचा? अब इसको ओपन कर दो बेटा, इसके लिए मैंने ये फॉर्मूला लगाया कि नहीं लगाया है, याद करिए। तो चलो वन की जगह वन प्लस एन, एन बोलो कितना? वन अपॉन थ्री है ना, एन इंटू एक्स, एक्स कितना बोलो? वन अपॉन वन थाउजेंड, ठीक है ना। फिर एन हो गया, एन एक्स हो गया, फिर n into n minus one, तो वन अपॉन थ्री और वन अपॉन थ्री माइनस का कितना? वन, अपॉन में फैक्टोरियल कितना? टू, क्लियर हो गया? अपॉन में factorial two into zero point one upon one thousand का होल स्क्वायर, का होल स्क्वायर, बोलो यस और नो। अब आगे के टर्म बेटा छोटे हैं, कोई काम के नहीं है, क्योंकि वन अपॉन वन थाउजेंड वैसे ही बिल्कुल देख लो हालत खराब है इसकी, हाँ है ना। नीचे में कितने? तीन जीरो हैं, बोलो यस और नो। वैसे ही बेचारा वो शहीद होने जा रहा है, है ना। तो आगे लिखने का एक्सपेंशन कोई मतलब नहीं है, पक्की बात। तो आगे लिखने का एक्सपेंशन कोई मतलब नहीं है। तो चलो इसको सॉल्व करता हूं। टेन ब्रैकेट में लाओ, इधर पे कितना आ गया बेटा? टेन है, है ना, टेन इधर वन है। चलो टेन का मल्टीप्लाई कर देते हैं, कर दे टेन का मल्टीप्लाई, चलो बस इतना ठीक है। टेन वन जा कितना हो गया बोलो, टेन हो गया कि नहीं हुआ? बोलो हाँ। अब यहां से टेन से एक जीरो कैंसिल, तो वन अपॉन थ्री हंड्रेड हो गया कि नहीं हुआ? प्लस वन अपॉन थ्री और वन माइनस थ्री मतलब कितना हो गया? माइनस टू, है माइनस टू बाई थ्री, देखो, और टू से टू कैंसिल, देखो कैसे बनेगा, one upon three minus two by three, बोलो हाँ, इंटू कितने का, वन बाई टू, हाँ या ना, ये टू से टू क्या हो गया, कैंसिल, क्लियर हो गया। तो कितना आ गया, वन अपॉन नाइन, वो भी माइनस का है ना, माइनस का वन अपॉन नाइन, तो ये हो गया प्लस और माइनस कितना हो गया, माइनस, ये प्लस और इससे माइनस निकला तो कितना हो गया, माइनस। अब देखो टेन का मल्टीप्लाई किया हूं, कितने का मल्टीप्लाई किया हूं, टेन का। आज देखो ध्यान से, यहां पे तीन जीरो थे, कितने जीरो थे, तीन जीरो, तीन जीरो का स्क्वायर छह जीरो हो जाएंगे कि नहीं होंगे, बोलो, तीन जीरो का स्क्वायर कितना, छह जीरो, और छह जीरो में से एक जीरो कट गया मतलब पांच जीरो, बोलो हाँ या ना, मतलब नीचे कितना आएगा, एक बटे एक दो तीन चार पांच, एक लाख, बोलो यस और नो, पक्का बात, कोई दिक्कत, बोलो भाई कोई दिक्कत। चलो अब देखो इसको क्या कर सकता हूं, ten in plus one by three, बेटा हंड्रेड को क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन हंड्रेड बचा ना तीन सौ, वन अपॉन हंड्रेड को zero point zero one, yes और no, minus one upon nine, बेटा इसको क्या लिख सकता हूं, zero point zero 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 one, चार जीरो वन, बोलो यस और नो, हो गया पांच जीरो, क्लियर है। सो टेन है और फिर जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन में डिवाइड कर दो थ्री का, और इसमें नाइन का डिवाइड कर दो, आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है ना। इसको अब आप कैलकुलेशन कर लीजिए, कर लोगे ना, कोई दिक्कत है क्या, बोलो, बन जाएगा। चलो नोट कर लो जल्दी से। अब सोल्यूशन में देख लो एक बार, सोल्यूशन शीट मैंने दे रखा है, सोल्यूशन शीट मैंने इसलिए दे रखी कि आज मैं पूरी शीट कर, शीट के पीछे मुझे यही होमवर्क चाहिए है, पीछे ही करवाऊंगा, ठीक है भाई, हो गया। चलो अगला क्वेश्चन देखो भाई साहब, अगला क्वेश्चन आपको करवाया गया था क्लास में, फिर भी नहीं बना क्या, सिग्मा वाला करवाया जाए कि ना करवाया जाए? हम्म, मेरी शीट का क्वेश्चन है बच्चों, ये तो मैंने क्लास में करवाया था बेटा। रफ, चलो रफ कर दूं इसको, हाँ इसको रफ कर दूं ओम बेटा, ठीक है।
सही आधा समझ आ गया था।
चलो बच्चों कैसे करेंगे देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात हो रही है बेटा जी, ये है अपने पास में सिग्मा वन प्लस, हाँ देखो सिग्मा है, सिग्मा है टी जीरो प्लस टी की whole power four, T zero plus T की Whole power four minus कितना भाई साहब, टी जीरो की पावर फोर माइनस टी जीरो की पावर फोर। बेटा देखो यहाँ से सबसे पहले मैं सिग्मा सिग्मा रहने दो, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से मैंने टी जीरो कॉमन ले लिया, क्या ले लिया मैंने, टी जीरो कॉमन ले लिया। तो टी जीरो मैं कॉमन लूँगा तो बाहर क्या बन के निकलेगा, टी जीरो की पावर फोर, यहाँ आएगा वन और यहाँ आ जाएगा टी अपॉन टी नॉट की होल पावर फोर। बोलो यस की नो, ठीक है ना, माइनस टी नॉट की पावर फोर। क्लियर, क्लियर है कि नहीं क्लियर? हाँ, अब आप याद करो, बोलो इसमें कोई डाउट है क्या? पक्का ना? बोलो
सर वो टी जीरो की पावर फोर क्यों?
कैसे निकला? ओके चलो वही तो पूछ रहा। देखो टी जीरो प्लस टी की पावर फोर था कि नहीं था? आपने अंदर से टी जीरो कॉमन लिया पहले, बोलो हाँ, तो टी जीरो वन या टी जीरो और टी अपॉन टी जीरो की होल पावर कितना बनता टोटल में फोर। अब फोर पावर इसको भी मिलेगी, इसको भी मिलेगी, तो इसको टी जीरो की पावर फोर दे के अलग कर दो और one upon T by T zero की होल पावर फोर खाएगा। ये सुनो, अब आ गया समझ में कि नहीं आया? ओम क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बेटा डाउट पूछा करो, है हाँ, नहीं आ रहा, कोई चीज छूट गई तो ऐसा थोड़े ना कोई नहीं पूछोगे। चलो बोलो डन। अब आपको मैंने बताया था टी मतलब बड़ा टेम्परेचर, ये सॉरी टी मतलब कोई भी नॉर्मल टेम्परेचर और टी जीरो मतलब कि एब्सोल्यूट टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर। बोलो यस और नो। तो ये जो क्वांटिटी है टी अपॉन टी जीरो, देखो टी अपॉन टी जीरो जो है बहुत छोटी क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है टी अपॉन टी जीरो? बहुत छोटी। अप्रोक्सीमेशन मैंने आपको सिखाया था, टी अपॉन टी जीरो में क्या लग जाएगा? अप्रोक्सीमेशन लग जाएगा। क्या लग जाएगा टी अपॉन टी जीरो में? अप्रोक्सीमेशन। तो लगा देते हैं बेटा टी अपॉन टी जीरो में अप्रोक्सीमेशन। याद कर दो सिग्मा टी नॉट की पावर फोर, और याद करो ये पावर आगे आ जाती है, आती थी नहीं आती थी? तो one plus four T upon कितना हो गया T naught minus T naught की पावर कितना फोर। चलो मल्टीप्लाई कर दो सिग्मा टी नॉट की पावर फोर इंटू, ओ युवराज लाइट जलाओ सेकेंड वाली। देखिए यहाँ पे टी नॉट की पावर फोर, अब इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं, टी नॉट की power four plus four T into T naught की पावर फोर डिवाइड बाई कितना बोलो टी नॉट, और माइनस टी नॉट की पावर कितना हो गया फोर। क्लियर हुआ? हाँ, इससे ये कैंसिल हो गया कि नहीं हुआ? और चार पावर में से एक पावर कैंसिल, कितनी पावर बच गई? तीन पावर। तो आंसर कितना आ गया बेटा अपने पास? Sigma four T T naught की पावर थ्री। खत्म खेल, नोट कर लो, चेक कर लो, four sigma T T naught की power three, four sigma T T naught की पावर थ्री। ठीक है, तो ये अप्रोक्सीमेशन से होना था क्वेश्चन, सिखाया था ना मैंने अप्रोक्सीमेशन, वन प्लस एक्स की पावर एन वाला बाइनोमियल थ्योरम वाला, है ना। चलिए तो देख लीजिए भाई solution. हाँ बेटा अगला क्वेश्चन नंबर सेवन बना कि नहीं बना? वेरी गुड, दे दो बेटा फुल मार्क्स। कितने मार्क्स का है? टू मार्क्स का है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, वैल्यू पुट करनी थी, एकदम बच्चों टाइप।
सेवन के बाद क्वेश्चन नंबर एट, सारे बन गए, बहुत बढ़िया। Sine three thirty, sine three thirty की वैल्यू देखो माइनस वन बाई टू आई है क्या, दे दो टू मार्क्स।
सर थ्री सिक्सटी डिग्री लिया है और माइनस थर्टी डिग्री तो सही रहेगा।
हाँ ठीक है ना, थ्री सिक्सटी माइनस थर्टी। अब थ्री सिक्सटी माइनस थर्टी बेटा कौन सा क्वाड्रेंट, फोर्थ क्वाड्रेंट, तो नो चेंज और निगेटिव साइन, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट किसका घर है, साइन का, सॉरी कॉस का, अपन निकाल रहे हैं साइन की वैल्यू, तो माइनस साइन बाहर आ जाएगा। आया समझ में नहीं आया? ऐसे किया, ऐसे किया तो दे दो फुल मार्क्स, नहीं तो जीरो दे दो, है ना। माइनस वन बाई टू आ गई। अगली वैल्यू टेन वन थर्टी फाइव की माइनस वन आई है, ठीक है, फुल मार्क्स दे दो, two marks. Tan one thirty five की वैल्यू माइनस वन। जो नहीं बनी पूछ लो, चुप रहने से काम नहीं बनेगा। ओम बेटा बताओ कौन सी नहीं बनी,
तो ये
कौन सी? टेन वन थर्टी फाइव
बन गई।
बन गई, वेरी गुड। चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ भाई। अगला क्वेश्चन है साइन सेवेंटी फाइव टेन फिफ्टीन, बनी कि नहीं बनी? साइन सेवेंटी फाइव की value root three plus one by two root two, बहुत ही सिंपल क्लास में कराया था। साइन सेवेंटी फाइव नहीं बना प्रियांशु? चलो देखो कैसे करेंगे बच्चों। देखो पहली वैल्यू देखो साइन सेवेंटी फाइव बताया था मैंने, साइन सेवेंटी फाइव मतलब sine thirty plus forty five, yes और नो? फोर्टी फाइव प्लस थर्टी या थर्टी प्लस फोर्टी फाइव, फार्मूला लगा दो, sine A cos B plus cos A sine B, sine A plus B का फार्मूला पढ़ा था ना, sine A cos B plus cos A sine B, तो sine thirty cos forty five plus cos thirty sine forty five, बोलो हाँ या ना? साइन थर्टी कितना one upon two, cos forty five कितना one upon root two, cos thirty कितना रूट थ्री बाई टू और साइन फोर्टी फाइव कितना one upon root two, LCM दोनों का आ गया टू रूट टू, ऐड हो जाएगा ऊपर वन प्लस रूट थ्री, बोलो clear? Answer root three plus one by two root two, बिल्कुल सही है। बन गया? नहीं बना तो जीरो दे दो, बन गया तो टू मार्क्स दे दो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, sine fifteen degree, ten fifteen sorry, तो टेन फिफ्टीन का फॉर्मूला, टेन फिफ्टीन डिग्री का फॉर्मूला कैसे निकलेगा? Tan of forty five minus thirty, ऐसे ही निकलेगा। पैंतालीस में से तीस जाएगा तो क्या बन जाएगा? टेन पंद्रह, बोलो हाँ या ना? अब फॉर्मूला लगा दो, tan A minus tan B का फॉर्मूला क्या था? Tan A minus tan B, tan B हो गया thirty upon one plus tan A multiply by tan B, पक्की बात। तो वन टेन थर्टी कितना होता है? One upon root three, one plus one into one upon कितना? रूट थ्री, नी ऊपर माइनस है नीचे प्लस है, है ना, तो वन ये हो गया, क्लियर हुआ। एलसीएम ले लो तो कितना हो गया? Root three minus one upon root three और नीचे root three plus one upon root three, clear? Root three से रूट थ्री कैंसिल, आंसर आ गया root three minus one upon root three plus one. Done है, अच्छी बात है ना, छाप लो चलो।
अगला क्वेश्चन बहुत बेहतरीन है भाई साहब, आपके एग्जाम में आएगा पक्के से, लिख लो शीट के ऊपर, पेपर के ऊपर, सौ परसेंट, वन हंड्रेड परसेंट ना। अगला नहीं, अगला भी इंपॉर्टेंट है, अगले का अगला बोल रहा था वो वेलोसिटी वाला, अगला भी इंपॉर्टेंट है। चलो अगला वाला बहुत सिंपल था, बन गया। Question number ten, four marks का, differentiate with respect to x. Check करो भैया, differentiate with respect to x, क्या फंक्शन था? Y is equal to four x plus three divided by x cube plus one, ये function y equal to four x plus three divided by x cube plus one.
अलग आ रहा था हमारा।
अलग आ रहा है, चलो करवा देता हूं फिर, है ना।
तो लास्ट के दो।
चलो इसको सॉल्व कर देते हैं, देख लो अलग आ रहा है बेटा, तो जिस स्टेप तक सही हुआ है, क्योंकि क्वेश्चन फोर मार्क्स का है तो चार ही स्टेप का तो है, तो जितने स्टेप सही है उतने मार्क्स दे देना। पहला तो क्वेश्चन लिख लिया, क्वेश्चन लिखने के कोई मार्क्स नहीं होते हैं। Four x plus three upon x cube plus one. अब बेटा इसका differentiation d by d x equal to denominator x cube plus one into किसका डिफरेंशिएशन होगा, न्यूमरेटर का फोर एक्स प्लस थ्री, बीच में क्या माइनस, फिर फोर एक्स प्लस थ्री बाहर और एक्स क्यूब प्लस वन का differentiation d by d x of x cube plus one. यार एल्जेब्रा में गलती कर दी यार तुम लोगों ने मल्टीप्लाई डिवाइड में। एक्स क्यूब प्लस वन का होल स्क्वायर, इसको तो छोड़ छेड़ना ही नहीं है लास्ट तक, ऐसे कैसे ही बैठा रहेगा। बोलो चलो एक्स क्यूब प्लस वन कुछ मत करो। अब देखो फोर एक्स का डिफरेंशिएशन फोर कांस्टेंट, एक्स का कितना हो गया वन, तो फोर वन जा फोर आ गया, और इसका थ्री का कितना हो गया जीरो, कांस्टेंट का कितना होता है, अरे फोर, फोर का बाहर आ गया, एक्स का वन हो गया, थ्री का कितना हो गया जीरो।
Zero.
बनता है नहीं बनता?
Yes sir.
अलग अलग करके दिखाऊं क्या?
No sir.
बोलो पक्का, ठीक है।
No sir.
फिर फोर एक्स प्लस थ्री बाहर माइनस का, हाँ ओम बोलो एक्स क्यूब का कितना हो जाएगा, हाँ इसका कितना, खेल खत्म यार, कुछ तो नहीं है इस क्वेश्चन में, काहे के चार number.
थ्री एक्स
X cube plus one का होल स्क्वायर, चार का मल्टीप्लाई एक्स क्यूब के साथ फोर एक्स क्यूब प्लस चार का मल्टीप्लाई वन के साथ कितना हो गया चार। बोलो हाँ, अब गलती कहाँ हुई होगी, ब्रैकेट नहीं लगाया होगा पक्के से, ब्रैकेट नहीं लगाया, एक को माइनस दे दियोगे दूसरे को नहीं दिए होगे, वहीं पर गलती होती बच्चों से। चलो देखो अंदर क्या थ्री एक्स स्क्वायर है, थ्री एक्स स्क्वायर के साथ फोर एक्स का मल्टीप्लाई करो, तीन गुणे चार बारह और एक्स की पावर थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व एंड एक्स की पावर थ्री, बोलो यस और नो, और प्लस थ्री थ्री जा कितना नाइन एक्स का स्क्वायर। समझ गए आप लोग क्या किए होगे, इसको तो खोले होगे तो इसको तो माइनस रख दिए होगे, इसको प्लस छोड़ दिए होगे, देख क्योंकि यही ब्रैकेट बहुत इंपॉर्टेंट है, माइनस साइन खतरे की घंटी होती बाबू। तो एक्स क्यूब प्लस वन का होल स्क्वायर, चलो ओपन कर दें, four x cube plus four minus sign, बोलो कितना बारह x cube minus nine x का square, clear, upon x cube plus one का होल स्क्वायर, ठीक है ना। चार एक्स क्यूब में से बारह एक्स क्यूब का बोलो कितना हुआ, माइनस का एट एक्स क्यूब, माइनस का एट एक्स क्यूब, ठीक है ना, और माइनस का नाइन एक्स स्क्वायर और प्लस का कितना four upon by x cube plus one का होल स्क्वायर, खलास।
सिंपल है ना यार, एकदम सिंपल है भाई, बिल्कुल।
सर बस वो नाइन एक्स स्क्वायर का फॉर्मूला
वो मैं समझ गया। हाँ एक नंबर कटेगा बेटा, माइनर मिस्टेक है, केवल एक नंबर कटेगा, वन मार्क्स काट लो। और
सर और नीचे we square नहीं लगाया है तो
नीचे होल स्क्वायर नहीं लगाए हो, पूरा छोड़ दिए कि बस स्क्वायर भूल गए हो।
नीचे का we square छूट गया तो
नीचे का we square कहाँ है यहाँ पे?
we square वाला
अच्छा we square का फॉर्मूला छूट गया भाई साहब, दो नंबर जाएँगे आपके पूरे पूरे। फॉर्मूले पे गलती कर दी, मतलब अंग भंग कर दिया क्वेश्चन को, <laughs> है ना।
सर शुरू में देखा फिर बाद में भूल गया।
शुरू, हाँ हाँ ऐसा होता है बेटा, है ना, इसीलिए टेस्ट देने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस देनी चाहिए। बस प्रैक्टिस इन्हीं चीज़ों को दूर करती है, प्रैक्टिस आपकी भयंकर एक्यूरेसी लाती है, है ना, इसलिए अपन प्रैक्टिस करेंगे। चलो भाई आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। बोलो बन गया कि नहीं बना? यार ये तो बनना था यार, बहुत बनना, बिल्कुल बनना था ये क्वेश्चन, बन गया।
Yes sir. Yes sir. Yes
कम से कम यार एक्सेलरेशन तक तो निकाल लेना था, फोर्स ना निकाल पाते, फोर्स में थोड़ी सी बुद्धि लगनी थी, क्योंकि force equal to mass into acceleration, लगा ली बुद्धि, अरे क्या बात है, फिर तो भाई तालियाँ बजनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है फिर तो, है ना।
yes sir.
अगर बुद्धि लगा ली फोर्स लगाने की तब तो बड़ी बात है भाई साहब, है ना। तो क्या करना है, डिफरेंशिएट करोगे, एक्सेलरेशन निकाला, Acceleration कितना है, बारह आया, आया पक्का, और बारह का मल्टीप्लाई कर दिया किसके साथ, Two point five के साथ, तो तीस आ गया।
Yes sir. Yes sir. Yes. Two point five. Yes.
तो बिल्कुल सही है आंसर थर्टी न्यूटन, थर्टी Newton दे दो भाई साहब।
Newton.
कितने नंबर, चार, चार नंबर का, चार मार्क्स, फोर मार्क्स। हाँ भाई साहब अगला क्वेश्चन एकदम लल्लू टाइप बन गया कि नहीं बना? Integration क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का पहला पार्ट
Yes sir.
बन गया, बोलो आंसर कितना आया? वन। अरे भाई साहब वन कैसे आएगा, टू रूट टू आएगा। ट्वेल्व का पहला part one upon root x,
अच्छा फर्स्ट
twelve का फर्स्ट पार्ट नहीं बना,
yes sir.
बन गया? यस सर किस चीज का बोल रहे हो बाबू, बना कि नहीं बना?
No sir.
No sir, no sir किस बात का है, बनने का कि ना बनने का? <laughs>
Sir two root two ही आ रहा सर टू इंटू टू की पावर हाफ
टू रूट टू आया है, हाँ सही है एकदम, full marks. Two into two की power half, one upon root x का। अरे यार क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यार, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बन गया,
Sir इसे फोर हाफ कर दिया, फोर की पावर हाफ कर दिया।
फोर की पावर हाफ कर दिया। यार कुछ था ही नहीं यार इस क्वेश्चन में, क्या करवा रहे हो? I इक्वल टू देखो भैया लिमिट है जीरो से लेके टू, जीरो से लेके टू और वन अपॉन रूट एक्स। बोलो हाँ भैया, root one upon root x मतलब एक्स की power one by two d x, सबसे पहले ऊपर खींचेगा ये तो एक्स की power one minus one by two हो जाएगा, नहीं होगा? बोलो हाँ। और जीरो से लेके टू लिमिट लगा दो, एक्स की power minus one by two plus one और नीचे minus one by two plus one, minus का आधे में से एक जोड़ोगे तो भैया प्लस का आधा आएगा और नीचे भी प्लस का आधा आएगा, वन अपॉन टू, पलटी मार करके टू ऊपर चला गया, ऊपर बच गया रूट एक्स, लिमिट लगा दो, क्या है जीरो से लेके टू, बोलो यस और नो। चलो पहले अपर लिमिट, तो टू, अपर लिमिट में रूट एक्स की जगह कितना टू और माइनस कितना लोअर लिमिट जीरो, भाई कांस्टेंट थी, कांस्टेंट को बाहर ले लिया और बाकी में लिमिट लगा दी, तो आंसर कितना आ गया two root two minus zero, मतलब आंसर कितना हो गया टू रूट टू। क्लियर है? क्लियर है पक्का?
Yes sir.
ठीक है, नोट कर लो।
हाँ बच्चों चलो ट्वेल्व का पहला पार्ट हो चुका है, ट्वेल्व का दूसरा पार्ट बताओ, बन गया दूसरा पार्ट?
Yes sir.
रद्दी क्वेश्चन था एकदम, वन आ गया दूसरे पार्ट का।
Yes sir.
हाँ ठीक है गुड, दे दो भाई two plus two four marks. Thirteen का, थर्टीन का फर्स्ट पार्ट कौन सही करा है?
Thirteen का।
थर्टीन का फर्स्ट पार्ट है कोई? थर्टीन का जो फर्स्ट पार्ट सही करा है मतलब वो बिल्कुल एकदम उसका दिमाग जो है बढ़िया एकदम।
सर ये के क्यू वन क्यू टू और इसके बाद ये माइनस are to की पावर माइनस वन प्लस आर वन की पावर माइनस वन।
हाँ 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 सही है, और बाहर माइनस नहीं आया?
सही है। सर बाहर माइनस आ जाएगा, माइनस are.
हाँ ठीक है, सही है, सही, बहुत कुछ सही है बेटा, बस एक लाइन थोड़ा सा आगे लिखना था आपको, है ना। चलिए देखते हैं कैसे करना है। बाकी बच्चे जवाब नहीं दे रहे मतलब नहीं करे हैं, तो आइए देखते हैं। वेरी गुड बेटा, तुमने बहुत अच्छा अटेम्प्ट किया, अगर ऐसा क्वेश्चन तुमने कर लिया मतलब बहुत शानदार, एकदम सही गाड़ी चल रही है। I is equal to zero से लेकर आर वन से लेकर are to, और बेटा यहाँ पे है के Q one Q two upon है बेटा आर का स्क्वायर, और यहाँ पे चल रहा है डी आर। क्या चल रहा है बेटा? डी आर। क्वेश्चन को देखते ही समझ में आ गया भैया वेरिएबल are का है, वेरिएबल किसका है? आर का है। तो बाकी कांस्टेंट की दुकान को बाहर ले लो तो के क्यू वन क्यू टू कान पकड़ के बाहर निकाल दिए, बोलो हाँ। और केवल इंटीग्रेशन के अंदर बैठ गया क्या? आर की पावर माइनस टू। क्या बैठ गया? आर की पावर माइनस टू, क्योंकि टू पर आएगा तो आर की पावर माइनस टू और डी आर है ना। और लिमिट क्या चल रही है? आर वन से लेके are to. तो लिमिट को भूल करके भाई साहब अपन इंटीग्रेशन करते हैं, तो आर की power minus two plus one upon minus two plus one, बोलिए हाँ। और लिमिट आर वन से लेके कितना? Are to, और बाहर क्या बैठा हुआ है? के क्यू वन क्यू टू, बोलो यस और नो। चलिए माइनस टू प्लस वन कोलो कितना हो गया? आर की पावर माइनस वन, और नीचे भी कितना? माइनस वन है ना। बाहर बैठा है के क्यू वन और क्यू टू, ये माइनस को इधर चिपका दो, यहाँ से हटा के इधर चिपका दो, बोलो हाँ, काय को फालतू टेंशन लेना। और ये है आर वन से लेके कितना? Are to, तो माइनस के क्यू वन क्यू टू बाहर बैठे रहेंगे, और आर की पावर माइनस वन बोले तो वन अपॉन are, और लिमिट चलेगी आर वन से लेके कितनी? Are to. चलो अपर लिमिट ठोक दो, तो माइनस के क्यू वन क्यू टू, पहले अपर लिमिट मतलब one upon R two minus one upon R one. वैसे इतना आंसर आ चुका है, आपने मेरे ख्याल से are to की power minus one minus R one की पावर माइनस वन किया है, ठीक है। जीरो पॉइंट फाइव कट जाएंगे, बाकी कुछ नहीं। और आपको क्या करना है, इस माइनस को आप अंदर अगर डिसॉल्व कर दो तो अंदर भेज दोगे तो के क्यू वन क्यू टू तो बढ़िया बैठा रहेगा, ये माइनस वाला प्लस हो जाएगा, प्लस वाला माइनस हो जाएगा, तो one upon R one minus one upon लो हो गया, ठीक है ना। ये हो गया इंटीग्रेशन इसका, बोलो सही है, पक्की बात। चलो अब इसके बाद भाई साहब फोर फोर्थ वाला है, टेन स्क्वायर एक्स का डी एक्स जीरो से लेके पाई बाई फोर, बोलो कौन सही करा एक बार में? एक बार में आंसर आया है बेटा one minus pi by four.
Sir pi बाई फोर को फोर्टी फाइव डिग्री नहीं
हाँ लिख सकते ना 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 बिल्कुल नहीं लिख सकते। देखो बेटा क्या है, ये integration जो है ना, ये सब रेडियन सिस्टम में होता है। किसमें होता है? रेडियन में। आपको लिमिट दी गई है बेटा, लिमिट दी गई है, 45 लिख दियो, 0.5 कट जाएगा।
तो मतलब फोर्टी फाइव नहीं लिखना है मतलब ऐसे वैल्यू नहीं रखनी
नहीं, बिल्कुल पाई बाई फोर रखना है, पाई बाई फोर रखना है। चलो करा देता हूं इसको, चलिए आइए देखते हैं कैसे करना है। ये क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा सभी को। चलिए कैसे करना बच्चों, देखो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, लास्ट पेपर का क्वेश्चन है। Integration i equal to zero से लेके पाई बाई फोर, जीरो से लेके pi by four, tan square d x, tan square x d x. तो बेटा सबको पता है कि टेन एक्स का integration टेन स्क्वायर एक्स का क्या होता है? टेन स्क्वायर एक्स का integration कैसे कर पाओगे? डायरेक्टली नहीं कर पाओगे, direct square tan square x का integration नहीं कर पाओगे, क्योंकि टेन स्क्वायर के integration का कोई फॉर्मूला आपको पता नहीं है। बट ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी आपने पढ़ी है जिसमें फॉर्मूला होता है कि sec square x equal to one plus tan square x. बोलिए हाँ, sec square x equal to one plus tan square x. तो यहां से बेटा जो टेन स्क्वायर एक्स आएगा वो क्या हो जाएगा, sec square x minus one, sec square x minus one. तो आपके स्कूल में जब पेपर आएगा ना बेटा, सेक स्क्वायर एक्स का डायरेक्टली नहीं देंगे, घुमा के दे देंगे टेन स्क्वायर एक्स का। अब बच्चे बोलेंगे यार टेन स्क्वायर एक्स का तो कोई फॉर्मूला हुआ नहीं, तो टेन स्क्वायर एक्स का नहीं हुआ है तो टेन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला क्या बन जाता है, सेक स्क्वायर एक्स माइनस कितना और डी एक्स, और लिमिट जीरो से लेके कितनी, पाई बाई फोर। चलो इंटीग्रेट कर दो। सबसे पहले सेक स्क्वायर एक्स इंटीग्रेट होगा, sec square x d x minus फिर कौन इंटीग्रेट होगा, वन होगा। बोलो हाँ हाँ, लिमिट सेम रहेगी भाई, लिमिट क्यों बदलेगी, जीरो से पाई बाई फोर, जीरो से पाई बाई फोर। चलो सेक स्क्वायर एक्स का integration सबको पता है क्या होता है, टेन एक्स, और लिमिट कितनी, जीरो से लेके पाई बाई फोर, बीच में माइनस साइन, वन का integration सबको पता है एक्स, जीरो से लेके पाई बाई फोर, पक्का। चलो लिमिट लगा दो ऊपर टेन पाई बाई फोर, यार सबको पता है कि टेन पाई बाई फोर बोले तो कितना होता है फोर्टी फाइव डिग्री, तो यहां पर आप टेन फोर्टी फाइव रख सकते हो क्योंकि उसकी वैल्यू सॉल्व होके आ जाएगी। तो tan pi by four minus tan zero, पहला ब्लॉक, बोलो यस, बीच में माइनस, अपर लिमिट एक्स की जगह पाई बाई फोर, एक्स की जगह कितना जीरो है ना, एक्स की जगह pi by four minus zero, पहले एक्स की जगह पाई बाई फोर आया, फिर एक्स की जगह जीरो आ गया। चलो बोलो अब सॉल्व करते हैं, टेन पाई बाई फोर कितना हुआ one, pi by four forty five degree, one, tan zero कितना होता है जीरो, बीच में माइनस साइन, यस और नो, और फिर क्या हो गया माइनस का pi by four minus zero, तो वन में से जीरो गया कितना हुआ वन, और माइनस का कितना हुआ पाई बाई फोर। तो बेटा आंसर आ चुका है one minus pi by four. Very simple question है यार, एकदम बढ़िया क्वेश्चन, एकदम सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो one minus pi by four done. चलिए बच्चों सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या है, solve x square minus x, सभी लोग कॉपी में लिखें, solve x square minus x minus one eight zero six equal to zero, equal to zero. Hmm, Equal to zero using Shridharacharya method. अब मैं बोल रहा हूं यहां पे आपको श्रीधराचार्य मेथड है ना, श्रीधराचार्य मेथड का इस्तेमाल करके, एक है श्रीधराचार्य सूत्र, क्या है श्रीधराचार्य सूत्र, वही minus B plus minus B square minus four A C upon two A, और एक है श्रीधराचार्य मेथड। तो मेथड क्या कहती है बेटा, देखो यहां पे सबसे पहले क्या है अपने पास में, इसको कंपेयर करो आप A x square plus B x plus C से इक्वल टू जीरो से। तो बोलो ए के जैसा कौन है, वन है, बी के जैसा कौन है, माइनस वन, और सी के जैसा कौन है, minus one eight zero six, है ना।
One minus one eight zero
ठीक है, अब कुछ रूल आपको याद रखने हैं कि आपको श्रीधराचार्य मेथड में फोर ए बनाना है। क्या बनाना है, फोर ए, मतलब four multiplied by one, four multiplied by one, समझ गए, फोर मल्टीप्लाइड बाई वन आपको बनाना है। तो देखो मैं कैसे बनाता हूं, four multiplied by one. Four multiplied by one बनाने के लिए आपके पास जो इक्वेशन है x square minus x minus one eight zero six equal to zero. Four A करना है मतलब क्या करना, फोर का मल्टीप्लाई, क्या करना, फोर का। मैथ्स हमें अलाउ नहीं करता कि आप किसी एक नंबर में फोर का मल्टीप्लाई करो, मैथ्स अलाउ करता है अगर मल्टीप्लाई करो तो साथ में क्या करो, डिवाइड करो, ये मैथ्स इसके लिए अलाउ करता है। तो मगर मैथ्स ये अलाउ करता है कि पूरी की पूरी इक्वेशन में फोर का मल्टीप्लाई कर दो, ये चीज अलाउड है मैथ्स में कि पूरी इक्वेशन में मल्टीप्लाई कर दो या पूरी इक्वेशन में डिवाइड कर दो, मगर किसी एक नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं कर सकते। तो आपने फोर का मल्टीप्लाई पूरी इक्वेशन से कर दिया, बोलो यस कर दिया। चलो ये कितना बन गया बेटा, फोर एक्स स्क्वायर, ये कितना बन गया फोर एक्स, और यहां पर फोर का मल्टीप्लाई चार गुणे छह चौबीस कर दो यार, सॉल्व कितना आएगा बहत्तर सौ चौबीस, बहत्तर सौ चौबीस, बोलो यस और नो। अब बेटा इसको किनारे जान दो, अब थोड़ी सी यहां पर टेक्निक लगेगी खतरनाक वाली, अब वो देखो उसको, ये इसको किनारे जान दो, four x square minus four x equal to कितना हो गया सेवन टू टू फोर, बोलो यस और नो। अब थोड़ा सा नजरिया देखना आपको, नजरें देखनी है बेटा, देखो ध्यान से, क्या ये टू एक्स का होल स्क्वायर है कि नहीं है, बोलो हाँ है कि नहीं है, टू एक्स का होल स्क्वायर है पक्का। चलो माइनस, क्या इसको मैं टू इंटू टू एक्स लिख सकता हूं, कोटा पूरा हो गया, टू इंटू फोर एक्स हो गया, बाद में कुछ बचा कि नहीं बचा, अब नहीं बचा, मजबूरी में जो कुछ नहीं है तो वो क्या है, वन है, वो क्या है, वन है, equal to seven two two four, बोलो यस नो। अब दर्शन करो इसमें, बोलो ए स्क्वायर, ए बोलो A square minus two A B, हाँ A square minus two A B, but B square लापता है, बोलो हाँ है ना। तो बी कौन है, वन है ना, मतलब बी स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर हमको ऐड करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, वन का स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा। तो मैं अपने रिस्क में two x square minus two into A into B की जगह वन है और वन का स्क्वायर मैंने ऐड कर दिया, बोलो हाँ। मैथ्स कहती है कि जो लेफ्ट में ऐड करो वही राइट में ऐड करो, जो लेफ्ट में ऐड करो वही राइट में ऐड करो।
राइट
तो बेटा मैंने राइट में ऐड कर दिया seven two two four plus कितना वन, क्योंकि लेफ्ट में वन तो राइट में भी वन, ऐसे पढ़े होगे वन से वन उड़ा दो, उड़ता भी है, तो बात तो एक ही हुई। चलो क्या बन गया ये, ये बन गया होल स्क्वायर। क्या बन गया? ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए कौन बैठा है? टू एक्स, बी कौन बैठा है?
Minus one.
वन का होल स्क्वायर बराबर सेवन टू टू फाइव। बोलो यस नो? सेवन टू टू, अब स्क्वायर हटेगा तो क्या लगेगा? रूट लगेगा। स्क्वायर हटेगा तो क्या लगेगा? रूट लगेगा। तो two x minus one equal to under root seven two two five plus और माइनस, प्लस और माइनस।
Minus minus
बोलो पक्की बात, प्लस और माइनस, ठीक है ना? हाँ, अब मैं आपको इसकी ट्रिक बता रहा हूं बच्चों, जिसमें लास्ट में पच्चीस आता है उनका रूट निकालना बहुत आसान है। केवल बोर्ड की तरफ देखो बेटा, जिनके लास्ट में पच्चीस आता है उनका रूट निकालना बहुत आसान है। आंख मूंद के पहले पांच लिख दो, क्या लिख दो आगे पहले, और इस नंबर को देखो, इस नंबर को देखो, ये नंबर दो नंबर का लगातार का मल्टीप्लाई होगा, लगातार से दो नंबर। सर्च करो वन इंटू टू या टू इंटू थ्री या थ्री इंटू फोर या फोर इंटू फाइव या five into six, six into seven, seven into eight, eight into nine. है कोई नंबर लगातार दो नंबर का मल्टीप्लाई?
nine seventy
एट नाइन जा सेवेंटी टू, बोलो ऐसा नो, एट नाइन जा, अब एट नाइन जा सेवेंटी टू में छोटा नंबर कौन सा है?
eight
बस वही लिख दो। तो आंसर कितना हो गया? एट्टी फाइव और plus minus eighty five, plus minus eighty five. जैसे तुमको देखना है बारह सौ पच्चीस, देखना पच्चीस की जगह क्या लिख दिया? पांच। अब देखो भैया बारह किन दोनों का मल्टीप्लाई है?
तीन का
तीन चार का, तो छोटा नंबर कौन है?
तीन।
तीन। करके देख लो, पैंतीस का स्क्वायर करो, यही आएगा बारह सौ पच्चीस। ये छोटी छोटी ट्रिक्स हैं यार, काम में आती हैं, नहीं तो फिर क्या करना पड़ेगा, वो डंडा बना के डिवीजन मेथड करनी पड़ेगी। हाँ या ना, दो दो के जोड़े बनाने पड़ेंगे, करें ना बचपन में, हाँ भाई सब ऐसे। चलो तो two x minus one equal to plus minus eighty five. अब एक बार प्लस ले लो, एक बार माइनस ले लो। एक बार प्लस लोगे तो प्लस लेने पर भाई साहब two x minus one equal to eighty five, तो टू एक्स इक्वल टू कितना हो गया? एट्टी सिक्स, तो एक्स इक्वल टू कितना? फोर्टी थ्री, पहला आंसर आ गया, माइनस ले लो तो two x minus one equal to कितना? माइनस का एट्टी फाइव। देखो बच्चे, बच्चे क्या करते हैं, कॉन्फिडेंस में इसको प्लस और इसको माइनस ले लेते हैं। अरे यार यहाँ चॉइस नहीं है, चॉइस यहाँ है, प्लस और माइनस की चॉइस किस तरफ है? इधर है, तो इसको प्लस माइनस लेना। कई बार बच्चे क्या करते हैं, खुशी खुशी में ले लेते हैं इसको प्लस और इसी को देते हैं माइनस, आंसर गलत हो जाता है। माइनस तो two x equal to minus eighty five plus one, बोलो कितना हो? माइनस का एट्टी फोर, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया? माइनस एट्टी फोर अपॉन टू, बोले तो माइनस का फोर्टी टू, तो दो आंसर आ चुके हैं, एक आ चुका है माइनस फोर्टी टू, एक आ चुका है प्लस फोर्टी थ्री। बोलो ठीक है, नोट कर लो। तो ये है श्रीधराचार्य मेथड, ये श्रीधराचार्य सूत्र नहीं है, श्रीधराचार्य सूत्र ये था x equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. बोलो हाँ या ना? हाँ ये था, तो वो श्रीधराचार्य सूत्र था, ये श्रीधराचार्य मेथड है, पूरी मेथड कराई मैंने यहाँ पे। सूत्र से भी आ जाएगा, इससे भी आ जाएगा, बट उसने मेथड बोली तो मैंने कहा चलो मेथड सिखा दें। तो एक क्वेश्चन नया मिला, कुछ ना कुछ और मिलता रहेगा, नया ढूंढते रहिए, नया नया।